हेलो दोस्तों, Aeshu study gyaan में आपका स्वागत है। आज हम बाणगंगा नदी के बारे में विस्तार से जानेंगे। बाणगंगा नदी का उद्गम स्थल क्या है? जयपुर जिले की बैराठ पहाड़ियों से निकलकर पूर्व की ओर बहते हुए दौसा से भरतपुर में प्रवेश करती है। बाणगंगा नदी को मैप में दर्शाया गया है। ये जयपुर, दौसा और भरतपुर में होकर यमुना नदी में गिर जाती है। बाणगंगा नदी भारत के राजस्थान और उत्तर प्रदेश राज्यों में बहने वाली एक नदी है। यह गंभीर नदी की एक उपनदी है जो स्वयं यमुना नदी की उपनदी है। बाणगंगा का आरंभ जयपुर जिले में बैराठ के समीप की पहाड़ियों में होता है। बाणगंगा नदी का विवरण। बाणगंगा नदी का पानी भरतपुर में घना पक्षी राष्ट्रीय उद्यान में भूमिगत होकर नम भूमि का निर्माण करता है। इसे Arjun ki Ganga भी कहा जाता है। इसे ताला नदी भी कहा जाता है क्योंकि यह ताला गांव से होकर निकलती है। इसे रुणिडत नदी भी कहा जाता है। इसकी कुल लंबाई 380 किलोमीटर है। बाणगंगा नदी की सहायक नदियाँ। इसकी सहायक नदियाँ गुमटी नाला, सूरी नदी, पालसन नदी और स्वान नदी इसकी सहायक नदियाँ हैं। बाणगंगा नदी बहती हुई उत्तर प्रदेश के आगरा के समीप यमुना में मिल जाती है। यह नदी केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान में भी बहती है। यह राजस्थान के तीन जिलों जयपुर, दौसा एवं भरतपुर में बहती है। इसके अन्य नाम Arjun ki Ganga, ताला नदी, रुणिडत नदी। राजस्थान की दूसरी नदी बाणगंगा है जो अपना जल सीधे ही यमुना नदी को ले जाती है। इस नदी पर जयपुर में जमवा रामगढ़ बांध बना हुआ है। बाणगंगा नदी की कुछ विशेषताएं हैं। कहा जाता है कि लगभग 1527 का प्रसिद्ध युद्ध खानवा का युद्ध इसी नदी के किनारे लड़ा गया था। आपको बता दें कि खानवा का युद्ध बाबर एवं मेवाड़ के राणा सांगा के मध्य लड़ा गया था। तो ये बाणगंगा नदी की कुछ इम्पोर्टेंट बातें थी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर करें।